Welcome to Studykar. दोस्तों, आज हम डिस्कस करेंगे 13 सितंबर 2024 के मोस्ट important current affairs के क्वेश्चन। तो आप इस पूरे लेक्चर को बहुत ही ध्यान से लास्ट तक जरूर देखिएगा। पहला और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सुब्रोतो कप अंडर 17 2024 का खिताब किसने जीता है? आंसर हो जाएगा टीजी इंग्लिश स्कूल ने। तो मणिपुर की टीजी इंग्लिश स्कूल ने अभी हाल ही में सुब्रोतो कप अंडर 17 2024 का टाइटल अपने नाम किया है। आपको याद रखना है कि जो सुब्रोतो कप है यह एक इंटरनेशनल फुटबॉल टूर्नामेंट है और इस बार इसका तिरसठवां संस्करण आयोजित किया गया था। तो इसमें अंडर 17 लड़कों ने हिस्सा लिया था, ये भी आप पॉइंट याद रखिएगा। सुब्रोतो कप 2024 का आयोजन 2 सितंबर से 11 सितंबर तक नई दिल्ली में किया गया है और यह एक इंटर स्कूल फुटबॉल टूर्नामेंट है, यानी इसमें स्कूल लेवल की फुटबॉल टीमें हिस्सा लेती हैं और इसमें विदेशी टीमें भी हिस्सा लेती हैं। जैसे इस साल बांग्लादेश, नेपाल और श्रीलंका की टीमों ने हिस्सा लिया था। सुब्रोतो कप का पहला संस्करण 1960 में आयोजित किया गया था नई दिल्ली में। देखिए दोस्तों, फुटबॉल की बात हुई है तो फुटबॉल से रिलेटेड कुछ कप और प्रतियोगिताओं के विजेता डिस्कस करते हैं। जैसे अभी हाल ही में चौथा इंटरकॉन्टिनेंटल कप आयोजित किया गया था इंडिया में, तो इसका विजेता रहा है सीरिया, उप विजेता रहा है भारत और इसमें तीन टीमों ने हिस्सा लिया था, भारत, सीरिया और मॉरिशस। डूरंड कप का आयोजन अभी हाल ही में कोलकाता में किया गया था और इसका विजेता रहा है नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड। उपविजेता कौन रहा है? Mohun Bagan. Indian super league 2024 का विजेता रहा है मुंबई सिटी, उपविजेता रहा है मोहन बागान। संतोष ट्रॉफी 2023-24 का टाइटल जीता था सर्वश्रेष्ठ ने और उपविजेता रहा है गोवा। ला लीगा 2024 का खिताब रियल मैड्रिड की टीम ने जीता था। इसी प्रकार से कलिंगा इंडियन सुपर कप 2024 की अगर हम बात करें तो इसका आयोजन भुवनेश्वर ओडिशा में किया गया था। विजेता ईस्ट बंगाल रहा है, उपविजेता ओडिशा फुटबॉल क्लब रहा है। एएफसी एशिया कप 2024 का आयोजन कतर में किया गया था, विजेता भी कतर रहा है और उपविजेता जॉर्डन रहा है। ये सभी फुटबॉल टूर्नामेंट और उनकी विजेता आप नोट कर लें। आप इस पूरे लेक्चर को बहुत ही ध्यान से लास्ट तक देखिएगा। लास्ट में आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन भी दबा लें, जिससे आपको समय पर सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सकेगा। चलिए अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। तो क्वेश्चन क्या है, आर रविंद्र किस देश में भारत के राजदूत बने हैं? आंसर हो जाएगा आइसलैंड। तो आइसलैंड में भारत के राजदूत कौन बनाए गए हैं? आर रविंद्र बनाए गए हैं। वह वर्तमान में न्यूयॉर्क में संयुक्त राष्ट्र में भारत के उप स्थायी प्रतिनिधि के रूप में काम कर रहे थे, लेकिन अब उन्हें आइसलैंड का राजदूत बनाया गया है भारत का। इससे पहले आर रविंद्र ने 2001 से 2003 तक मिस्र की राजधानी काहिरा में भारतीय दूतावास में काम किया हुआ है। इसके अलावा 2003 से 2007 तक उन्होंने लीबिया की राजधानी त्रिपोली में भी काम किया हुआ है। दोस्तों, आइसलैंड की लोकेशन आप यहां पर देख सकते हैं, यहां पर स्थित है आइसलैंड।
हाल ही में नियुक्त किए गए कुछ प्रमुख एम्बेसडर डिस्कस कर लेते हैं, जैसे अमेरिका में भारत के एम्बेसडर बने हैं विनय मोहन क्वात्रा, चिली में अभिलाषा जोशी, क्यूबा में टी आर्म स्ट्रॉन्ग चांगसन, डेनमार्क में मनीष प्रभात, इटली में वाणी राव, म्यांमार में अभय ठाकुर, रूस में विनय कुमार, सीबी जॉर्ज को जापान में भारत का एम्बेसडर बनाया गया है, क्रोएशिया में अरुण गोयल अभी हाल ही में एम्बेसडर बने हैं और यमन में डॉक्टर सोहेल एजाज खान भारत के एम्बेसडर बने हैं। अगला क्वेश्चन है, उन्यासीवीं संयुक्त राष्ट्र महासभा में किसने सीट हासिल की है? आंसर हो जाएगा फिलिस्तीन। तो देखिए दोस्तों, आप सभी को पता है कि संयुक्त राष्ट्र महासभा का हर साल एक सत्र आयोजित किया जाता है और इसकी बैठक हर साल आयोजित की जाती है। तो 2024 में इसका उन्यासीवां सत्र आयोजित किया जा रहा है, जिसकी शुरुआत 10 सितंबर 2024 को हुई है। अब इस महासभा में वो देश शामिल होते हैं जो संयुक्त राष्ट्र के सदस्य होते हैं, कुछ अतिरिक्त सदस्य भी शामिल होते हैं। तो अभी हाल ही में फिलिस्तीन को भी इस सभा में एक सीट प्रदान की गई है, लेकिन आपको याद रखना है कि फिलिस्तीन संयुक्त राष्ट्र का पूर्ण सदस्य नहीं है। फिलिस्तीन की जो सीट है वो श्रीलंका और सूडान के बीच में रखी गई है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये फिलिस्तीन के प्रतिनिधि हैं और उनकी सीट पर क्या लिखा हुआ है, स्टेट ऑफ पैलेस्टाइन। तो अब ये सत्र में अपना संबोधन देंगे और अपने विचार भी प्रस्तुत करेंगे। फिलिस्तीन की अगर हम बात करें तो इसे स्टेट ऑफ फिलिस्तीन बोला जाता है। इसका प्रशासनिक केंद्र है रामल्ला में। राष्ट्रपति है महमूद अब्बास, प्रधानमंत्री है मोहम्मद मुस्तफ़ा और करेंसी है मिस्र पाउंड और इजरायली न्यू सेकेल और जॉर्डनियन दीनार। यहाँ पर तीन प्रकार की करेंसी चलती है। देखिए अब यहाँ पर आप इजराइल का मैप देख पा रहे हैं और ये वाला जो हिस्सा है ये गाजा का हिस्सा है जहां पर इजराइल और हमास के बीच में युद्ध चल रहा है। और ये जो आपको ब्राउन कलर में ये वाला जो भाग दिखाई देता है इसी को स्टेट ऑफ पैलेस्टाइन के नाम से जाना जाता है। चलिए अब हम यूनाइटेड नेशन के बारे में भी कुछ बेसिक जानकारी डिस्कस कर लेते हैं। तो यूनाइटेड नेशन की स्थापना 24 अक्टूबर 1945 को हुई थी। इसमें एक सौ तिरानवे मेंबर हैं। इसकी भाषा है रूसी, अंग्रेजी, फ्रेंच, अरबी, चीनी, स्पेनिश। वर्तमान में संयुक्त राष्ट्र के महासचिव हैं एंटोनियो गुटेरस। इसका मुख्यालय है न्यूयॉर्क अमेरिका में। इसका उद्देश्य है अंतर्राष्ट्रीय शांति को बढ़ावा देना। संयुक्त राष्ट्र के छह प्रमुख अंग होते हैं। यहाँ पर आप देखिएगा ये संयुक्त राष्ट्र के अंग हैं। इसमें संयुक्त राष्ट्र महासभा प्रमुख अंग है, फिर इसके बाद आर्थिक सामाजिक परिषद है, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय, सुरक्षा परिषद, न्यास परिषद और सचिवालय। तो ये संयुक्त राष्ट्र के अंग होते हैं। ठीक है, तो संयुक्त राष्ट्र महासभा की अगर हम बात करें तो इसका हर साल एक सत्र आयोजित किया जाता है। तो इस बार इसका उन्यासीवां सत्र आयोजित किया जा रहा है। इसमें प्राइम मिनिस्टर मोदी जी शामिल नहीं होंगे, बल्कि उनके स्थान पर डॉक्टर एस जयशंकर जी शामिल होंगे। इस बात को भी आप याद रखिएगा।
दोस्तों, संयुक्त राष्ट्र महासभा का जो उन्यासीवां सत्र आयोजित किया जा रहा है, इसके अध्यक्ष कौन है? फिलेमोन यांग, जो कि कैमरून देश के हैं। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने कितने लोगों को राष्ट्रीय फ्लोरेंस नाइटिंगेल पुरस्कार से सम्मानित किया है? आंसर हो जाएगा पंद्रह लोगों को। तो दोस्तों, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी के द्वारा पंद्रह नर्सों को उनके कर्तव्य और सेवा के प्रति समर्पण के लिए अभी हाल ही में राष्ट्रीय फ्लोरेंस नाइटिंगेल पुरस्कार प्रदान किया गया है। आपको याद रखना है कि जो राष्ट्रीय फ्लोरेंस नाइटिंगेल पुरस्कार है, यह नर्सों को ही प्रदान किया जाता है। इस पुरस्कार की स्थापना उन्नीस सौ तिहत्तर में की गई थी और यह स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय के द्वारा प्रदान किया जाता है। अब आपको कमेंट बॉक्स में यह बताना है कि वर्तमान में स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय के मंत्री कौन है। दोस्तों, जो राष्ट्रीय फ्लोरेंस नाइटिंगेल पुरस्कार है, ये नर्सिंग के क्षेत्र में सर्वोच्च राष्ट्रीय पुरस्कार है और यह फ्लोरेंस नाइटिंगेल की याद में दिया जाता है। इस पुरस्कार के अंतर्गत पचास हजार रुपए की नगद राशि, एक प्रमाण पत्र और एक मेडल भी दिया जाता है। दोस्तों, बात करते हैं फ्लोरेंस नाइटिंगेल की, तो इनका जन्म हुआ था 12 मई 1820 को और इनका जन्म इटली में हुआ था और इनके जन्म दिवस पर यानी 12 मई को अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस भी मनाया जाता है और इन्हें आधुनिक नर्सिंग का संस्थापक भी कहा जाता है। दोस्तों, अठारह सौ तिरपन से अठारह सौ छप्पन के बीच में क्रीमिया युद्ध हुआ था और इस युद्ध के दौरान जो ब्रिटिश सैनिक होते थे वो घायल हो जाते थे और मित्र देशों की जो सेना होती थी उसके सैनिक भी घायल हो जाते थे। तो फ्लोरेंस नाइटिंगेल इन घायल सैनिकों की सेवा करती थी, यहाँ तक कि वो रात में भी लैंप लेकर के और ड्यूटी पर जाती थी, सैनिकों की सेवा करती थी। तो इन्होंने लैंप लेकर के नाइट में भी ड्यूटी की हुई है, इसलिए इन्हें लेडी विद द लैंप भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीताराम येचुरी किस राजनीतिक दल के महासचिव थे जिनका हाल ही में निधन हो गया है? आंसर हो जाएगा कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया मार्क्सवादी। तो अभी हाल ही में कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया मार्क्सवादी के महासचिव सीताराम येचुरी का निधन हो गया है। वह तीन बार पार्टी के महासचिव रहे थे। 2015 में वह पहली बार सीपीआईएम के महासचिव बने थे। दोस्तों, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी मार्क्सवादी की अगर हम बात करें तो इसकी स्थापना 7 नवंबर 1964 को की गई थी। हाल ही में हुए कुछ प्रमुख निधन डिस्कस कर लेते हैं। तो अभी हाल ही में आशा शर्मा का निधन हुआ है जो कि एक एक्ट्रेस थी। गिरीश साहनी का निधन हुआ है जो कि सीएसआईआर के पूर्व प्रमुख रह चुके हैं। राकेश पाल का निधन हुआ है जो कि इंडियन कोस्ट गार्ड के डायरेक्टर जनरल थे। सालेंग माराक का निधन हुआ है जो कि मेघालय के पूर्व मुख्यमंत्री थे। आर एन अग्रवाल का निधन हुआ है, अग्नि मिसाइल के जनक थे ये। और प्रभात झा का निधन हुआ है जो कि मध्य प्रदेश के बीजेपी के नेता थे। और शोभना रानाडे का निधन हुआ है जो कि एक गांधीवादी थी। अगला क्वेश्चन है नागरिक उड्डयन पर दूसरा अगला क्वेश्चन है नागरिक उड्डयन पर दूसरा एशिया प्रशांत मंत्री स्तरीय सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया है? आंसर हो जाएगा नई दिल्ली में। तो दोस्तों, नागरिक उड्डयन पर दूसरा एशिया प्रशांत मंत्री स्तरीय सम्मेलन 11 और 12 सितंबर 2024 को नई दिल्ली में आयोजित किया गया है।
इस सम्मेलन में 29 देशों के लगभग 250 प्रतिनिधि शामिल हुए थे और इस सम्मेलन में नागरिक उड्डयन क्षेत्र की सुरक्षा और विकास से जुड़े मुद्दों पर चर्चा की गई है। इसका पहला सम्मेलन कहाँ किया गया था? बीजिंग, चाइना में। और कब किया गया था? 2018 में। इस सम्मेलन का आयोजन किसने करवाया है? तो भारत का जो केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्रालय है और अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन संगठन, तो इन दोनों ने मिलकर के इस सम्मेलन का आयोजन किया है। वर्तमान में भारत के नागरिक उड्डयन मंत्री कौन है? किंजरापू राम मोहन नायडू। देखिए, यहाँ पर बात हुई थी अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन संगठन यानी आईसीएओ की, तो इसकी स्थापना 1944 में की गई थी और इसके मेंबर हैं एक सौ तिरानवे। मुख्यालय है इसका मॉन्ट्रियल, कनाडा में और यह नागरिक उड्डयन के क्षेत्रों से संबंधित नियमों और मानकों को निर्धारित करने का काम करता है। चलिए कुछ प्रमुख सम्मेलन डिस्कस कर लेते हैं। तो पहला संयुक्त कमांडर सम्मेलन अभी हाल ही में लखनऊ में आयोजित किया गया है। भारत और जापान के बीच टू प्लस टू वार्ता नई दिल्ली में आयोजित की गई है। प्रथम विश्व दृश्य श्रव्य एवं मनोरंजन शिखर सम्मेलन गोवा में आयोजित किया गया है। वॉइस ऑफ ग्लोबल साउथ शिखर सम्मेलन 2024 भारत में हुआ है। भारत दलहन संगोष्ठी 2024 नई दिल्ली में आयोजित की गई है। बिम्स्टेक व्यापार शिखर सम्मेलन नई दिल्ली में आयोजित किया गया है। और पांचवी ए I T I ji ए संयुक्त समिति की बैठक जकार्ता में आयोजित की गई है, मतलब इंडोनेशिया में आयोजित की गई है। कृषि अर्थशास्त्रियों का बत्तीसवां अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन नई दिल्ली में आयोजित किया गया है और विश्व नेताओं का शिखर सम्मेलन 2024 ब्रिटेन की संसद में आयोजित किया गया है। अगला क्वेश्चन है, शहरी क्षेत्र के सभी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों में आयुष सुविधा उपलब्ध कराने वाला पहला राज्य कौन बना है? आंसर हो जाएगा मध्य प्रदेश। तो मध्य प्रदेश में शहरी क्षेत्रों में 328 प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र हैं, तो इन सभी स्वास्थ्य केंद्रों में आयुष सुविधाएं उपलब्ध हो गई हैं। तो ऐसा कराने वाला मध्य प्रदेश पहला राज्य बना है। दोस्तों, आयुष सुविधा की बात करें तो यह स्वास्थ्य देखभाल और उपचार की एक पारंपरिक और गैर पारंपरिक प्रणाली है। इसमें आयुर्वेद, योग, प्राकृतिक चिकित्सा, यूनानी और होम्योपैथी जैसी पद्धतियों का इस्तेमाल किया जाता है। इस पद्धति को हम भारतीय चिकित्सा पद्धति भी कहते हैं। और वर्तमान में आपको याद रखना है कि केंद्रीय आयुष मंत्री कौन है? प्रताप राव गणपत राव जाधव। और आयुष मंत्रालय का गठन कब हुआ था? 9 नवंबर 2014 को। 2024 की प्रथम घटनाएं डिस्कस कर लेते हैं। तो देश की पहली ट्रांसजेंडर दरोगा कौन बनी है? बिहार के भागलपुर की मानवी मधु कश्यप। भारत का सबसे लंबा समुद्री पुल कौन है? अटल सेतु, जो कि महाराष्ट्र में है। इसकी लंबाई है 21.8 किलोमीटर की। भारतीय नौसेना की पहली महिला हेलीकॉप्टर पायलट कौन बनी है? अनामिका राजीव। भारत का पहला साहित्यिक शहर कौन बना है? केरल का कोझिकोड।
अपने सभी ग्लेशियर को खोने वाला पहला देश कौन बना है? वेनेजुएला। अंतरिक्ष में पहुंचने वाले पहले भारतीय अंतरिक्ष पर्यटक कौन है? गोपी थोटाकुरा। और दुनिया के पहले एयरलिफ्ट पोर्टेबल अस्पताल का क्या नाम है? भीष्म। देश का पहला संविधान गार्डन कहाँ बनाया गया है? पुणे में। अगला क्वेश्चन है, भारत सरकार ने कितनी भाषाओं में टेक्निकल शब्दों वाली वेबसाइट लॉन्च की है? आंसर हो जाएगा 22 भाषाओं में। तो केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय के तत्वाधान में commission for scientific and technical terminology के द्वारा एक वेबसाइट लॉन्च की गई है और इस वेबसाइट में जो टेक्निकल शब्द हैं उनको 22 भाषाओं में उपलब्ध कराया गया है। तो दोस्तों फिलहाल वेबसाइट पर 30 लाख शब्दों के 450 शब्दकोश उपलब्ध कराए गए हैं और इसका अंतिम लक्ष्य है 450 शब्दावलियां उपलब्ध कराना। अगला क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने आयुष्मान भारत योजना के तहत किस उम्र के नागरिकों को स्वास्थ्य कवरेज की मंजूरी दी है? आंसर हो जाएगा 70 वर्ष और उससे अधिक। तो अभी हाल ही में केंद्र सरकार ने ये कहा है कि जो वरिष्ठ नागरिक 70 वर्ष या उससे अधिक आयु के हैं तो उन्हें आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के तहत 5 लाख रुपए तक का स्वास्थ्य कवरेज प्रदान किया जाएगा, यानी कि उनका 5 लाख तक का जो इलाज है वो फ्री में किया जा सकता है। ठीक है, तो इस घोषणा के बाद देश के 4.5 करोड़ परिवारों को लाभ मिलने वाला है। बात करते हैं आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना की, तो इसकी शुरुआत 23 सितंबर 2018 को झारखंड के रांची से हुई थी और आपको याद रखना है कि यह दुनिया की सबसे बड़ी सार्वजनिक रूप से वित्त पोषित स्वास्थ्य योजना है। इस योजना के माध्यम से आयुष्मान कार्ड बनाए जाते हैं और जिन परिवारों में आयुष्मान कार्ड होते हैं उन परिवारों को एक वर्ष में 5 लाख तक का स्वास्थ्य कवरेज प्रदान किया जाता है, यानी कि 5 लाख तक का इलाज फ्री में किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, पोलारिस डॉन मिशन किस स्पेस कंपनी ने लॉन्च किया है? आंसर हो जाएगा इसका स्पेस एक्स। तो दोस्तों इलॉन मस्क की एक कंपनी है जिसका नाम है स्पेस एक्स, तो उसके द्वारा पोलारिस डॉन मिशन 10 सितंबर 2024 को लॉन्च किया गया है और इस मिशन के तहत 4 एस्ट्रोनॉट को पृथ्वी से करीब 700 किलोमीटर की ऊंचाई तक भेजा गया था और यह जो एस्ट्रोनॉट गए थे यह स्पेस वॉक करने गए थे, यानी वहां से उन्होंने स्पेस देखा हुआ है और यह दुनिया की पहली प्राइवेट स्पेस वॉक है। इस पॉइंट को भी आप नोट कर लें। और यह जो स्पेस वॉक थी यह 15 से 20 मिनट की थी। स्पेस एक्स कंपनी की अगर हम बात करें तो इसकी स्थापना 2002 में की गई थी। इसका काम होता है अंतरिक्ष यान का निर्माण करना और दोस्तों इस कंपनी के द्वारा कई उपग्रह लॉन्च किए जाते हैं और यह एक प्राइवेट कंपनी है और यह अमेरिका में स्थित। तो दोस्तों ये थे आज के Current Affairs के क्वेश्चन। चलिए अब हम कल के Current Affairs के क्वेश्चन एक बार रिवाइज करते हैं। भारतीय नौसेना ने पनडुब्बी रोधी पोत मालपे और मुल्की को कहां से लॉन्च किया है? कोच्चि, केरल से। काउंटर पॉइंट रिसर्च की रिपोर्ट के अनुसार चीन के बाद 5G smartphone के लिए दूसरा सबसे बड़ा मार्केट कौन बना है? भारत।
मध्य प्रदेश सरकार द्वारा संभागों, जिलों और तहसीलों के परिसीमन के लिए बनाए गए परिसीमन आयोग के अध्यक्ष कौन बने हैं? मनोज श्रीवास्तव। अशोक राज सिगडेल किस देश के नए सेना प्रमुख बने हैं? नेपाल। हाल ही में बेपी कोलंबो अंतरिक्ष यान किस ग्रह के सबसे निकट पहुंचा है? बुध ग्रह के। किस राज्य ने नीति आयोग की तरह थिंक टैंक के रूप में ग्रिड की स्थापना की है? गुजरात। किस शहर में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सिटी डेवलप की जाएगी? हैदराबाद। भारत ने मानवीय सहायता के रूप में किन देशों को खाद्यान्न भेजा है? मलावी, जाम्बिया और Zimbabwe. Five decades in politics पुस्तक को किसके द्वारा लिखा गया है? सुशील कुमार शिंदे के द्वारा। चौवनवीं जीएसटी परिषद की बैठक में कैंसर की दवा पर जीएसटी 12 प्रतिशत से घटाकर कितना कर दिया गया है? पाँच प्रतिशत। दोस्तों, आज के जनरल नॉलेज के पिटारे में हम हिस्ट्री से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। राष्ट्रकूट वंश का संस्थापक कौन था? दंती दुर्ग। राष्ट्रकूट वंश की राजधानी क्या थी? मान्यखेट। चालुक्यों की राजधानी क्या थी? वातापी। हूणों का प्रथम शासक कौन था? तोरमान। सैयद वंश का संस्थापक कौन था? खिज्र खान। सैयद वंश का अंतिम शासक कौन था? अलाउद्दीन आलम शाह। वर्धन साम्राज्य का संस्थापक कौन था? पुष्यभूति। हैंगशोंग के द्वारा कौन सी पुस्तक लिखी गई थी? सी यू की। हर्षवर्धन का दरबारी कवि कौन था? बाणभट्ट। दोस्तों, अब हम अगस्त 2024 के Current affairs को भी एक बार रिवाइज करेंगे। हाल ही में फिजी देश के द्वारा companion of the order of Fiji सम्मान किसे दिया गया है? द्रौपदी मुर्मू जी को। 2024 फॉर्च्यून ग्लोबल 500 सूची में शीर्ष रैंक वाली भारतीय कंपनी कौन बनी है? रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड। राष्ट्रीय महिला आयोग ने डिजिटल शक्ति केंद्र का उद्घाटन कहाँ किया है? नई दिल्ली में। चंद्रमा के एक क्रेटर का नाम पाशंग ल्यामो शेरपा के नाम पर रखा गया है। उनका संबंध किस देश से है? नेपाल। पहला बिम्स्टेक व्यापार शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया है? नई दिल्ली में। दक्षिण अफ्रीका ट्वेंटी लीग का ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? दिनेश कार्तिक को। पेरिस ओलंपिक में 3000 मीटर स्टीपल चेज इवेंट के फाइनल में पहुंचने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? अविनाश साबले। किस राज्य की विधानसभा में अनुसूचित जनजातीय आरक्षण के लिए लोकसभा में विधेयक पेश किया गया है? गोवा। सबसे अधिक लोगों के डमरू बजाने के लिए गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड किस शहर में बनाया गया है? उज्जैन में। राष्ट्रीय हथकरघा दिवस 2024 कब मनाया गया है? 7 अगस्त को। दोस्तों, कल के Current affairs में आपसे पूछा गया था कि सौर मंडल का सबसे छोटा ग्रह कौन है? तो बुध सौर मंडल का सबसे छोटा ग्रह है, तो बुध लगभग सभी लोगों ने इसका आंसर बताया हुआ है। दोस्तों, Studykar के ऐप को आप डाउनलोड कर ले, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। यहाँ पर मिलेगा आपको paid course, e book, test series, daily current affairs की पीडीएफ और टेस्ट पास। टेस्ट पास में क्या होगा, भारत में जितने भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम आयोजित किए जाते हैं उन सभी के लिए टेस्ट मिल जाएंगे। यहाँ पर लगभग 3000 से अधिक टेस्ट यहाँ पर मिल जाएंगे और इसकी वैलिडिटी होगी एक वर्ष की, तो टेस्ट पास का यूज आप जरूर करें।
आज का क्वेश्चन है आपके लिए, सुब्रतो कप किस खेल से संबंधित है? जो भी इसका राइट आंसर हो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। दोस्तों Studykar के ऐप पर आपको अगस्त 2024 के Current Affairs की Ebook भी मिल जाएगी, हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में। जनवरी 2024 से अगस्त 2024 तक के Current Affairs की Ebook भी आपको यहाँ पर उपलब्ध हो जाएगी। ऐप पर आपको daily current affairs का टेस्ट भी मिल जाएगा और कुछ मॉक टेस्ट भी मिल जाएंगे बिल्कुल फ्री में। Ebook वाले सेक्शन पर जाएंगे तो आपको Current Affairs की Ebook के अलावा GK की Ebook भी मिल जाएगी, वो भी टॉपिक वाइज, तो इनको आप वहां से प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों daily current affairs की पीडीएफ के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लें। टेलीग्राम पर जाइए, Studykar ऑफिशियल सर्च करिए तो चैनल मिल जाएगा, उसको ज्वाइन करेंगे तो आपको पीडीएफ भी मिल जाएगा। आप हमारे व्हाट्सएप चैनल और इंस्टाग्राम पेज को भी फॉलो कर सकते हैं, इनका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है।